Ekta Kapoor की ट्रिपल एक्स टू सीरीज पर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। हाल ही में hindustani bhau ने बताया कि किस तरह से उन्हें प्रेशर किया जा रहा है अपनी कंप्लेंट वापस लेने को, उन्हें धमकियां मिल रही है, लेकिन hindustani bhau का कहना है कि वो आखिरी दम तक लड़ेंगे, जब तक Ekta Kapoor माफी नहीं मांगेगी तब तक वो एकता के खिलाफ ये लड़ाई जारी रखेंगे। खार के बाद उन्होंने एकता के खिलाफ चेंबूर में भी कंप्लेंट की और तब उन्होंने कहा कि वो भले ही अकेले हैं, उन्हें इस बात का बहुत दुख है कि वो लड़ रहे हैं आर्मी के लिए और ऐसे में ना कोई पॉलिटिशियन उनके सपोर्ट में आया है, ना कोई पब्लिक फिगर उनके सपोर्ट में आया है और ना ही बॉलीवुड से किसी सेलिब्रिटी ने hindustani bhau को सपोर्ट किया है। लेकिन अब बॉलीवुड से भी आवाज़ उठ चुकी है। mukesh khanna ने भी अपने एक वीडियो में Ekta Kapoor की इस web series को काफ़ी क्रिटिसाइज किया है और उन्होंने Ekta Kapoor के लिए बहुत कुछ कहा है। mukesh khanna का कहना है कि सबसे पहले Ekta Kapoor ने mahabharat के साथ छेड़छाड़ की, उन्होंने इतिहास के साथ छेड़छाड़ की। यही छेड़छाड़ अगर किसी और धर्म के साथ होती तो शायद तलवारें निकल जाती, लेकिन वो यहाँ पर बच गई। इसके बाद उन्होंने सास बहू सीरियल्स बनाए जिसमें उन्होंने हमारी घरेलू महिलाओं को गलत तरीके से प्रेजेंट करने की कोशिश की, उनकी छवि को बिगाड़ने की कोशिश की। फिर Ekta Kapoor ने एक पॉर्न स्टार को लेकर फिल्म बनाई। उसके बाद अब हमारी आर्मी के साथ वो खिलवाड़ कर रही है। mukesh khanna ने अपने इस वीडियो में कहा है कि Ekta Kapoor को ये सब हक देता कौन है, वो करोड़ों रुपए कमाती है हमारी भावनाओं के साथ खेलकर। ऐसे में लोगों का इनके खिलाफ आवाज नहीं उठाना बहुत दुख भरी बात है। mukesh khanna ने ये भी कहा कि बहुत ताजुब की बात है कि कोई भी सेलिब्रिटीज, कोई भी सीनियर इस इंडस्ट्री से क्यों Ekta Kapoor के खिलाफ खड़ा नहीं हुआ, क्यों लोगों ने Ekta Kapoor के खिलाफ आवाज नहीं उठाई। अगर ये आवाज mahabharat के टाइम पर ही उठा दी जाती तो शायद ये बात यहाँ तक नहीं बढ़ती। mukesh khanna ने Ekta Kapoor को पद्मश्री दिए जाने पर कमेंट करते हुए कहा कि इनके खिलाफ तो कोई नहीं खड़ा होगा, लेकिन हाँ, इन्हें अपने कॉन्टैक्ट्स के चलते गवर्नमेंट से पद्मश्री जरूर मिल जाएगा। पहले hindustani bhau भी Ekta Kapoor के पद्मश्री दिए जाने पर सवाल खड़े कर चुके हैं और इस बार mukesh khanna ने भी यही बात कही। पूरा वीडियो देखिए अंत तक कि mukesh khanna ने Ekta Kapoor के खिलाफ क्या कहा।
दो साल पहले, चार साल पहले या छह साल पहले, मुझे वर्ष याद नहीं रहते, मैंने टीवी इंडस्ट्री के अपने आप के बहुत बड़े, अपने आप को एंटरप्रेन्योर कहने वाले प्रोड्यूसर को कहा था कि तुमने mahabharat का सत्यानाश कर दिया। जी हाँ, मैं Ekta Kapoor की बात कर रहा हूं। आज मैं क्यों फिर से उसकी बात, उनकी बात को लेकर आया हूं आपके सामने, क्योंकि मुझे लगा था कि शायद मेरी बात सुनकर आ, उनको एहसास हुआ होगा कि सचमुच, और आज तो फिर mahabharat सबके सामने आ गई है। ये mahabharat देखो और वो mahabharat mahabharat देखो जिसमें टाटू लगा दिया गया था, और ये mahabharat देखो जिसमें योद्धा है सब। तो शायद मुझे लगा था कि आ, मेरे बोलने का कुछ असर पड़ा होगा, लेकिन नहीं पड़ा। फिर से चार महाभारतें बनी, फिर से वही हो रहा है, फिर से सब कुछ टीवी इंडस्ट्री में कहो या ग्लैमर इंडस्ट्री में जो कुछ भी बन रहा है वो बहुत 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 ही ऑब्जेक्शनेबल है। अभी जो मैं बात लाना चाहता हूं, क्योंकि आ, मुझे आ, मैंने एक वीडियो देखी जिसमें आ, एक army officer, national cadet corps का, I think उनका नाम संदीप है, बहुत ही बहुत ही कड़े शब्दों में उसने एकता का विरोध किया, क्योंकि एक ऐसी फिल्म एक बना दी है हमारे डिफेंस फोर्स को लेकर, आर्मी को लेकर, जो सबसे रिस्पेक्टेबल पोजीशन पर है, वो आर्मी जो काम करती है, तो आप इस तरह के घर में आराम से बैठकर इस तरह के सीरियलें बनाते हो, उस आर्मी को आप एक बुरी लाइट में पेश कर रहे हो। मुझे बताया गया, मैंने देखी नहीं थी, लेकिन मुझे सब चीजें डिटेल मालूम पड़ी, और उन्होंने जो इतनी तलखी से जो सिर्फ एकता को ही नहीं कहा, पूरी इंडस्ट्री को कहा है, और बहुत सही कहा है, मैं उनके साथ हूं। उन्होंने कहा कि सब चुप हैं, जैसे मैंने कहा कि बोलना पड़ता, लेकिन सब चुप है, सारे के सारे जितने भी बड़े बड़े जो बड़े बड़े मेकर्स चुप हैं, बड़े बड़े मीडिया चुप है, सरकार चुप है, और एक शख्स, एक मेकर हमारी आर्मी के ड्रेस की तौहीन करता है, हमारे कभी कभी नेशनल एंथम की तौहीन करता है, और हम कुछ नहीं बोलते। बहुत कड़े शब्दों में उन्होंने कहा कि हमें शर्म आनी चाहिए। यस, शर्म आनी चाहिए। अगर कोई आदमी अगर ऐसी फिल्म बनाता है जिसमें आर्मी को आर्मी को बैड लाइट में दिखाया जाता है, तो हर आदमी का खून खौल जाना चाहिए। मैं भी उसका विरोध करना चाहूंगा कि कौन देता है आपको इसकी इजाजत कि आप एक हिम्मत अपनी इतनी बड़ी, आप आप एक दादागिरी बता रहे हैं कि एक आर्मी ऑफिसर की लाइफ के बारे में बता रहे हैं कि उसकी उसकी जो पत्नी है वो बॉयफ्रेंड के साथ भी जब उसका पति अवे है अफेयर करता है। ये दिखाने की हिम्मत किसने आपको दी है?
वेल, आपको क्या लगता है? कुछ दिनों पहले हिना खान ने कहा था कि Ekta Kapoor ने एक फिक्शन शो बनाया था जिसमें उनसे गलती हो गई, उन्होंने उस क्लिप को हटा दिया। क्या इतना काफी नहीं है क्या? आपको क्या लगता है ट्रिपल एक्स से वो कंट्रोवर्शियल क्लिप हटा देना काफी है या फिर इसके खिलाफ कोई स्ट्रिक्ट एक्शन होना चाहिए? कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.